Welcome to Lily artist fabric works. आज के इस वीडियो में मैं आपको सिंगल रोज़ को पेंट करके दिखाऊंगी। Fabric है हमारा पिंक Cotton. कलर देख लीजिए ध्यान से, वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। लीव को पेंट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ फ्लैट ब्रश। सबसे पहले मैं लीव में वाइट कलर को फिल करूँगी। किनारे का पोर्शन छोड़ते हुए इस तरीके से फिल कर लेंगे। ज़्यादातर हमारा पार्ट हो जाएगा, थोड़ा लीव के शेप में फिल कर लेंगे। फिर ब्रश को साफ़ करने के बाद ग्रीन कलर में मैंने डिप किया, ये ऑलिव ग्रीन है। और जो हमने पोर्शन छोड़ा था, किनारी छोड़ी थी, वहाँ पे ग्रीन कलर लगाएंगे इस तरीके से, अच्छे से लगा लेंगे। उसके बाद शेड करना शुरू करेंगे। अंदर के साइड शेड देंगे तो वाइट जो हमने पहले से लगाया था उसमें मिक्स होके देखिए हमारा लाइट ग्रीन का शेड आएगा इस तरीके से। सेम प्रोसेस हम तीनों लीव में रिपीट करेंगे। कलर मैंने आपको शो कर दिया था। देखिए अब मैं आराम से इसको शेड करके आपको दिखाऊंगी। सबसे पहले जो आउटलाइन है, जो हम लोग ग्रीन कलर लगा रहे हैं, वो बहुत ही क्लियर एंड क्लीन लगाना है। उसके बाद अंदर के साइड पे शेड कर देना है। यही सेम प्रोसेस हम थर्ड लीव में भी करेंगे। बाहर के साइड से ग्रीन कलर को पहले फिल करेंगे इस तरीके से एंड then shade करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दें एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। सेम यही प्रोसेस मैं रिपीट करूँगी जो नीचे की हमारी तीन लीव और है उसको पेंट करने के लिए। I hope कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ रहा होगा। शेड का प्रोसीजर भी मैंने बहुत ही सिंपल रखा है। आप इसको राउंड ब्रश से भी कर सकते हैं। तो राउंड या फ्लैट अगर आपको कंफ्यूजन होती है कि कौन सा ब्रश यूज़ करें तो आप एक एक बार दोनों ब्रश को यूज़ करके देख लें, जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल हैं आप वो यूज़ करिए। और इस पे मैंने राउंड वर्सेस फ्लैट पे वीडियो भी बनाई है, जिसमें मैंने राउंड और फ्लैट दोनों ब्रश से एक एक फ्लावर को पेंट करके भी दिखाया है। तो आप जिसमें कंफर्टेबल हैं आप वो ब्रश यूज़ करेंगे।
देखिए अब हमारी लीव जो है वो पेंट हो गई है। अब ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पे राउंड ब्रश यूज़ करूँगी। स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाया था, इसका नंबर फोर है। तो अभी तो मैंने फ्लैट ब्रश यूज़ किया था पेंट करने के लिए, बट इसके लिए मैं राउंड यूज़ करूँगी क्योंकि इससे क्लियर आउटलाइन बनती है। और sap green कलर लूँगी और उससे आउटलाइन पहले दूँगी। आउटलाइन देखिए कितनी फिनिश है, तो उससे फिनिशिंग आएगी और उसके बाद इसको शेड कर देंगे अंदर के साइड ताकि ये अच्छे से ब्लेंड हो जाए। देखिए अब जो मैंने sap green से आउटलाइन करके शेड कर दिया है और जो सारी और लीव्स हैं वो थोड़े से डिम लग रही हैं क्योंकि डार्क कलर कॉम्बिनेशन उसमें यूज़ नहीं हुआ था। अब इसी तरीके से सेम प्रोसेस से मैं सारी लीव को एक बार और शेड करूँगी। बहुत ही आराम से क्लियर एंड क्लीन शेड करेंगे हम। सबसे पहले आउटलाइन बनाएंगे इस तरीके से। राउंड ब्रश से आउटलाइन वाला काम बहुत ही सफाई से हो जाता है, इसलिए मैं राउंड प्रेफर करती हूँ। और जहाँ पे बड़ी पेटल होती है या लीव्स होती हैं, फिल करना होता है, तो वहाँ पे फ्लैट ब्रश से टाइम कम लगता है, जल्दी फिल हो जाता है, इसलिए वहाँ पे हम फ्लैट ब्रश यूज़ करते हैं। वैसे तो मैं दोनों ही ब्रश यूज़ करती हूँ, फ्लैट एंड राउंड, बट मैं प्रेफर करती हूँ राउंड ब्रश क्योंकि जब मैं फ्लोरल डिज़ाइन बनाती हूँ जो नेचर से इंस्पायर होता है तो रियल लुक मुझे राउंड से ही मिलता है। फिर फ्लैट में मुझे थोड़ा आर्टिफिशियल लुक आता है, इसलिए उस टाइम पे मैं हमेशा राउंड ब्रश यूज़ करती हूँ। और अगर आपको जल्दी फिल करना है, जल्दी से बनाना है तो आप फ्लैट के साथ जा सकते हैं। और जहाँ पे आपको नस डालनी है या ऐसे बारीक कोई काम करना है वहाँ पे आप राउंड ब्रश यूज़ कर सकते हैं। देखिए हमारी लीव जो है वो कम्प्लीटली पेंट हो चुकी है और अच्छे से हमने इसको शेड भी किया है। अब मैं इसमें डंठल बनाऊंगी। उसके लिए देखिए मैंने ब्रश चेंज कर दिया है, यहाँ पे टू नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ, राउंड है, लाइनर ब्रश है। डंठल में कलर देख लीजिए, मैंने ऑलिव कलर भी यूज़ किया और sap green भी कलर यूज़ किया है। इसके लिए आपको ध्यान से देखना पड़ेगा वीडियो कि मैं कहाँ पे कौन सा कलर यूज़ कर रही हूँ, तो ही आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। अब देखिए जैसे जैसे मैं डंठल बना रही हूँ डिज़ाइन एक दूसरे से कनेक्ट होती जा रही है और जैसे जैसे डिज़ाइन कनेक्ट होती है उसकी खूबसूरती खिल के दिखने लगती है। तो I hope कि आपको ये बहुत ही अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही है तो लाइक कर दें एंड चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें। अब इसी लाइनर ब्रश को यूज़ करूँगी मैं नस डालने के लिए। देखिए बहुत ही आराम से हम बारीक लाइन डालेंगे नस की और नस डालते ही जैसे हमारी लीव कंप्लीट हो गई है।
अब मैं फ्लावर का ग्रीन पार्ट जो है वो भी पहले ही फिल और शेड कर लूँगी, ताकि फिर ग्रीन का काम ख़त्म हो जाएगा, फिर मैं फ्लावर का कलर लगाऊँगी। अब देखिए ग्रीन पार्ट हमारा पेंट हो गया है। अब फ्लावर का कलर दिखा देती हूँ वन बाय वन, पॉज करके देख लीजिए। अब हम पेंट करना शुरू करेंगे, ध्यान से देखिएगा। इसमें भी मैं फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ, आप टू नंबर का फ्लैट ब्रश यूज़ कर सकते हैं और Round brush यूज़ करना चाहते हैं तो सिक्स नंबर का यूज़ कर सकते हैं। फोर भी अगर आपके पास है तो काम चल जाएगा। सबसे पहले मैंने रेड कलर को फिल करना शुरू किया है। बाहर के साइड से फिल करेंगे, अंदर के साइड शेड करते हुए। रेड कलर को फिल करने के बाद मैं लूँगी मरून कलर और उसको वहाँ पे लगाऊँगी जहाँ पे दो पेटल ज्वाइन हो रहे हैं और उसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ऐसे अलग से नहीं दिखना चाहिए। इसी स्टेप से अब मैं नेक्स्ट पेटल को फिल करूँगी। सबसे पहले रेड फिल कर रही हूँ। रेड कलर से फिल करने के बाद अब मैं मरून कलर लगाऊँगी और अच्छे से दोनों को ब्लेंड करेंगे। अब जहाँ पे मुझे लाइट कलर यूज़ करना है वहाँ पे मैं पिंक कलर यूज़ करूँगी लाइट शेड के लिए, और पिंक कलर को लगा के मैं पेटल को हाईलाइट करूँगी। और सेकेंड लेयर में मैं पिंक कलर को ऊपर से फिल करके अंदर के साइड से रेड फिल करके ब्लेंड कर रही हूँ और इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ Round brush. आगे भी मैं अब इन्हीं तीनों कलर को यूज़ करके फिल एंड शेड करती जाऊँगी। अब आपको वीडियो ध्यान से देखना है ताकि आपको स्टेप्स अच्छे से समझ आए।
अब यहाँ पे ध्यान देंगे, हमारा जो रोज़ है वो पेंट हो गया है। अब देखिए मैं डार्क शेड यूज़ कर रही हूँ, आपको ब्लैक दिख रहा होगा बट मैंने ब्लैक और मरून को मिक्स करके लगाया है। एक बात का ख्याल रखना है, मैं यहाँ पे लाइनर ब्रश यूज़ कर रही हूँ और डार्क शेड की क्वांटिटी बहुत ही कम होगी। ब्रश के टिप पे लूँगी और जहाँ जहाँ मैंने स्टार्टिंग में मरून कलर लगाया था शेड करने के लिए, वहाँ पे मैं लगाऊंगी इस तरीके से, देखिए आउटलाइन की तरह। अभी मैंने Round brush से ऐसे लगाया बहुत ही कम क्वांटिटी में कलर आउटलाइन करके, और फिर फ्लैट ब्रश से लेके ब्लेंड कर दूंगी आपस में। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब हम वाइट कलर लेंगे और फिर जहाँ जहाँ मुझे हाईलाइट करना है वहाँ पे मैं वाइट कलर लगा के हाईलाइट करूँगी पेटल को, ताकि ये सेपरेट हो जाए।
और इस तरीके से हमारा सिंगल रोज़ पेंट होके तैयार है। ये जो लास्ट के दो स्टेप थे वो थोड़े टेक्निकल थे, उस पर आपको ध्यान देना है। इससे आपका लुक बहुत ही इन्हेंस होता है। आई होप कि आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में आप क्या देखना चाहते हैं ये भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। मिलते हैं न्यू वीडियो में। Till then take care, bye bye.